Madhya Pradesh में चुनावी माहौल चल रहा है। ऐसे में बीजेपी के फायर ब्रांड नेता नरेंद्र मोदी मैदान में उतरे। उन्होंने Madhya Pradesh की राजधानी भोपाल स्थित जम्बूरी मैदान में आयोजित कार्यकर्ता Mahakumbh कार्यक्रम को संबोधित किया। Pm Modi सुबह सबसे पहले भोपाल पहुँचे, वहाँ से उन्होंने रोड शो करते हुए जम्बूरी मैदान पहुँचे। इस दौरान Pm Modi खुली जीप में सवार होकर कार्यक्रम स्थल के मंच पर पहुँचे। Pm Modi के साथ जीप में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान भी मौजूद थे। करीब डेढ़ महीने में Pm Modi का ये तीसरा Madhya Pradesh का दौरा है। ऐसे में Pm Modi ने congress पर जमकर और सीधा प्रहार किया। Pm Modi ने कहा कि congress पहले बर्बाद हुई, फिर बैंकरप्ट हुई और अब उसने पार्टी को चलाने का ठेका अर्बन नक्सलियों के हाथों में दे दिया है।
जमीन से जुड़े नेता चुपचाप मुंह पर ताला लगा के बैठ गए हैं। congress पहले बर्बाद हुई, अब बैंकरप्ट हुई और अब congress ने अपना ठेका दूसरों को दे दिया है। congress को अब congress के नेता नहीं चला रहे। ये ठेका किसके पास है जानते हैं? congress का ठेका अब कुछ अर्बन नक्सलियों के पास है।
आगे फिर congress पर हमला बोलते हुए Pm Modi ने कहा कि congress ने जहाँ साधन संपन्न और समृद्ध युवा वाले Madhya Pradesh को बीमारू बना दिया था, वहीं बीजेपी ने अपने हर कार्यकाल में इस राज्य को नई ऊर्जा के साथ नई ऊंचाइयों पर ले जाने का कार्य किया है।
एमपी में congress के शासन की पहचान थी कुनीति, कुशासन और करोड़ों का करप्शन। आजादी के बाद Madhya Pradesh में लंबे समय तक congress का ही शासन रहा। ये मोदी की गारंटी का नतीजा है।
वहीं Pm Modi ने चुनाव प्रचार करते हुए कहा कि जब मोदी गारंटी देता है तो बीजेपी गारंटी देती है, तो जमीन पर उतरती है और हर लाभार्थियों तक पहुंचती भी है।
और जब मोदी गारंटी देता है, जब मोदी गारंटी देता है, जब भाजपा गारंटी देती है, तो वो जमीन पर उतरती है, घर घर पहुंचती है, हर लाभार्थी तक पहुंचती है। याद रखिएगा, मोदी यानी हर गारंटी पूरी होने की गारंटी।
Madhya Pradesh में जनसभा को संबोधित करने के बाद Pm Modi राजस्थान के जयपुर पहुँचे। यहां सबसे पहले उन्होंने पंडित दीनदयाल उपाध्याय की जयंती पर उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की।
For watching the video. If you like it, please press the like button, share your views in the comment section, and please subscribe to India News TV for more such updates.